ये रेसिपी उनको बहुत पसंद आने वाली है जिनको स्वीट बहुत पसंद है, जैसे कि जो लोग स्वीट लवर्स हैं। ये मैंने घर पर बनाया हुआ condensed milk है, जिसको mithaimate के नाम से जो मार्केट में पैक्ड आता है ना, ये वही वाला है। कुछ लोग इसे condensed milk भी कहते हैं और ये mithaimate भी है। Hi you all, welcome to my channel 3pbehappy। आज हम देखेंगे कि condensed milk घर पर कैसे बनता है। ये बहुत ही आसान है, सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स की हेल्प से बनाया हुआ है। ये मैंने लिया हुआ है चीनी, हाफ कप चीनी, थोड़ा सा baking soda, जी हाँ खाने वाला सोडा, और half litre milk. Half litre milk मैंने full cream milk लिया हुआ है, अमूल का हाफ litre Milk है जो कि full cream है। ये मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया हुआ है जिसको मीडियम फ्लेम पर कर दिया है। ये मैंने half litre milk, full cream milk पूरा का पूरा डाल दिया है। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि मिल्क हमको पूरा का पूरा डालना है, थोड़ा-थोड़ा कर कर नहीं डालना है, क्योंकि हमको इकट्ठा उबाल चाहिए दूध में, ताकि जो कैरमलाइज्ड condensed milk है वो इकट्ठा बहुत अच्छा फ्लेवर बने और जो उसकी कंसिस्टेंसी है वो बहुत अच्छी बने। हम हलवे में, आइसक्रीम्स में, मिठाइयों में, खीर में condensed milk को यूज़ करते हैं क्योंकि ये उसके टेस्ट को बहुत इन्हेंस कर देता है और केक का टेस्ट बहुत इन्हेंस करने के साथ-साथ उसको बहुत स्पॉन्जी भी बनाता है। दूध में एक अच्छा उबाल आ चुका है 3 से 4 मिनट के बाद। अब हम इसमें 1 कप चीनी डाल देंगे। याद रखिएगा चीनी हमको तभी डालनी है जब एक दूध में अच्छा उबाल आ जाए, ताकि गर्म दूध में चीनी अच्छे से और जल्दी से मेल्ट हो जाए। हमको फिर से चलाना है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि दूध हमेशा चलाते रहना है। ये मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है इसलिए दूध इतना उसकी वॉल्स पर नहीं लग रहा है। अगर आप नॉर्मल कढ़ाई में या किसी और बर्तन में बनाएंगे condensed milk तो बन तो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा चिपकेगा। उसके लिए आपको कंटिन्यूसली चलाना पड़ेगा। ये देखिए दूध बिल्कुल कम हो चुका है, दूध का कलर चेंज हो चुका है, कंटेनर की वॉल्स पर दूध लग चुका है, थोड़ा-थोड़ा पैन की वॉल्स पर दूध जमना शुरू हो चुका है। दूध का कलर एकदम लाइट कलर का हो गया है, लाइटिश कलर का दूध हो चुका है। दूध को एकदम लो फ्लेम कर कर दिया है और बॉईल बहुत अच्छे से दूध में आ रहा है। अब इस बॉईल के बाद दूध थोड़ा और गाढ़ा होना शुरू होगा। जैसे ही ये देखिए मैंने इसकी साइड वॉल्स से मलाई निकालना शुरू कर दी है। हमेशा ध्यान रखिएगा जब आप नॉन स्टिक पैन यूज़ करें तब लकड़ी की चम्मच का ही यूज़ करें। दूध में उबाल आ रहा है और हमको थोड़ा सा इंतज़ार करना है उबाल आने का। अब उबाल जो आ चुका है उसके बाद मैंने एक चुटकी, सिर्फ एक चुटकी ही, just 1 pinch baking soda डालेंगे। baking soda डालते ही आप देखेंगे बबल्स आ गए और जैसे ही चम्मच से चलाना शुरू करा तो सारे के सारे दूध में बबल्स आने शुरू हो गए। बस यही प्रोसेस है कि ये दूध जो है वो कैरमलाइज्ड हो जाएगा और condensed milk बनकर रेडी हो जाएगा।
अब हमको खूब सारा चलाना है ताकि जो baking soda है वो दूध के नीचे ना बैठे और दूध फट ना जाए, इसलिए हमको कंटिन्यूसली इसको चलाना है लो फ्लेम कर, लो फ्लेम पर कर कर। ये देखिए कितने अच्छे से अच्छे से इसका उबाल आना शुरू हो गया है, कैरमलाइज्ड बनना बिल्कुल शुरू हो चुका है। और एक चुटकी से ज़्यादा नहीं डालें आप condensed milk बनाने के लिए सोडा, एक चुटकी इज़ इनफ, क्योंकि अगर आप ज़्यादा डाल देंगे ना तो दूध फट भी सकता है और दूध का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा। ये देखिए जब ये बनने लगता है ना तब ये इसका इंडिकेशन है, ये वॉल पर चिपकने लगती है जो मलाई है, तो हमको कंटिन्यूसली निकाल कर उसमें डालना है। ये देखिए बिल्कुल लो फ्लेम कर दिया है मैंने और condensed milk बनकर बिल्कुल तैयार है। ठंडा होने पर और गाढ़ा होगा और गाढ़ा होगा और वॉल्स का निकाल कर आप पक्का उसमें पूरा डाल लीजिए, नहीं तो वो निकलेगा नहीं लास्ट में, क्योंकि वो इतना चिकना चिकना इतना कैरामलाइज्ड हो जाता है। इसलिए ये देखिए इसमें ऊपर जो लेयर बन जाती है। अब गैस को बंद कर दिया है और ठंडा होने के बाद बिल्कुल गाढ़ा condensed milk ये है आपके सामने, ऐसी ही कंसिस्टेंसी का condensed milk जो मार्केट में आता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please hit the like button, subscribe the channel for more upcoming cooking videos, blogs, travelling blogs and all. Bye bye.